अरे अरे पूजा देखो बच्चे की रोने की आवास आ रही है लगता है डिलीवरी हो गई पूजा और शीतल यहाँ पर रादा को लेकर होस्पिटल पहुंच जाती है डॉक्टर नर्स जल्दी से आईए देखे पेशेंट को बहुत दर्ध हो रहा है अरे नर्स जाओ जल्दी से एमर्जेंसी में एक पेशेंट आया हुआ है जाओ उसे जल्दी से लेकर आओ अह अह अरे जल्दी से चलो जल्दी से मुझे बेट पर लेटा दो अरे हाँ मैं अभी लिटा रही है चलिए मैडम जल्दी से बैट पर लेट जाएए अरे अरे इन्हें कोई रोको इन्हें अंदर इंट्री कैसे मिल रही है अभी तो मेरा नमबर था बै और मेरी वाइफ पुरे दो घंटे से यहाँ पर खड़े हुए है अरे नहीं पहले हमारा नमबर है मैं जाओंगा अजी अजी आप यह क्या करें है वो लीडी प्रेगनेंट है और उसे बहुत दर्द हो रहा है अच्छा तो ऐसी बात है वो लीडी प्रेगनेंट है चलो कोई बात नहीं हम हमारे जगा पर जाकर वापस बैठ जाते है आह आह मेरे देर्से बुरा हाल हो रहा है ये डॉक्टर कहा चली गई अरे मेडम आपको कहा दर्द हो रहा है मुझे अच्छे से एक्स्प्रेंड कीजिए मेरे पीट में बहुत दर्द हो रहा है और आप जल्दी से कुछ कीजिए ओ अच्छा तो मैं समझ गई अरे नर्थ सारा सामा लेकर जल्दी से यहां पर आओ अरे मेडम आप गहरी गहरी सासे लीजिए अरे इस पेशेंट के साथ कौन आया है अरे मेडम कहिए ना क्या बात है हम आये है पेशन्ट के साथ में अरे मेडम ये पेशन्ट आपकी कौन लगती है ये पेशन्ट हमारी पडोसी है अचानक से इसके पिट में दर्द हो गया था इसलिए मैं और मेरी छोटी भेन इसे लेकर हस्पताल आ गए बताईए ना क्या बात है सब ठीक तो है ना ओ अच्छा तो मैं समझ गई आप इनकी रिलिटिव नहीं है आप तो इनकी पडोसन है बिना इनके रिश्टदारों की परमिशन के हम कुछ भी नहीं कर सकते है मैडम अरे अब मैं क्या करो डॉक्टर ये सब क्या के रही है अरे फूजा देखो ना इन्होंने रादा के डिलिवरी करने के लिए मना कर दिया है कह रही है कि जब तक घरवालों के परमिशन नहीं होंगी तब तक हम डिलिवरी नहीं करेंगे अरे दीदी अब ना जाने क्या होगा पहले तो हमने रादा को हॉस्पिटल लाने में बहुत देर कर दी है चलिए हम चलका डॉक्टर से रिक्वेस्ट करते है अरे डॉक्टर मैम प्लीस ऐसा मत कीजिए देखिए पहले ही उसे हास्पिटल लाने में हमने बहुत देर करदी है प्लीज आप जल्दी से इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कीजिए अरे मैड़म हम कुछ नहीं कर सकते हैं हास्पिटल के भी कुछ रूस होते हैं जिन रूस के खिलाफ हम नहीं जा सकते प्लीस मैडम मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ प्लीस इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दीजिए अगर इसे कुछ हो गया तो हम खुद को कभी माफ नहीं कर पाएंगे अरे प्लीस मैडम आप ये सब कुछ मत कीजिए मेरे पास एक रास्ता है मैं आपको एक फॉर्म देती हूँ आप उसके अपर सिगनिचर कर दीजिए और फिर मैं इनका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दूँगी लाइए मैं कहा है फॉर्म मैं अभी सिगनिचर मार देती हूँ बस अब रादा का ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दीजिए अरे वाँ कितनी अच्छी औरत है देखो जरा कितनी मदद कर रही है अपने पडोसी की अरे हाँ वहू तुम बिलकुल ठीक कह रही हो बहुत नसीब वाले होते हैं ऐसे लोग जिने ऐसे पडोसी मिलते हैं अरे पुझा जल्दी से बताओ क्या कहा डॉक्टर ने बस हमें एक फॉर्म पर सिग्निचर करना है और वो रादा का ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देंगे अरे वा रादा ये तो बहुत ही खुशी की बात है मैंने रमेश को कॉल लगा दिया है थोड़ी ही देल में वो हॉस्पिटल पहुशता ही होगा ये लीजिए एग्रिमेंट और जल्दी से इसके पर सिग्निचर करके सम्मिट करा दीजिए पूझा यहाँ पर फॉर्म पर सि अरे चलो जल्दी से पर्दे को डाल देती हूँ फिर हमें जल्दी से ट्रीटमेंट भी स्टार्ट करना है अरे दीदी मुझे तो बहुत स्पिकर हो रही है रादा की पता नहीं क्या होगा अरे पुझा इतना परिशान मत हो देखना सब कुछ ठीक ही होगा इतने में ही रादा रादा कहा है मेरी रादा मुझे उससे मिलना है रादा रादा अरे ये देखो फुझा रमेश तो आ गया अरे रमेश तुम आ गए अरे शितल दीदी जल्दी से बताईए मेरी बीवी रादा कहा है अरे रमेश तुम फिकर मत करो हमने रादा को हॉस्पिटल में एड पर जाने की पर्मिशन नहीं मिलेंगी देखो हम भी कबसे बाहर बैठकर इंतिसार करें हैं चलो तुम भी यहाँ पर बैठ जाओ देखना थोड़ी ही देर में खुशकबरी सुनने के लिए मिल जाएंगी अली पता नहीं चिंकी एंजल क्या चल लहा होंगा तुम्हें भाई ह या फिल बहन होंगी वाल मुझे इतना जलूर बता है कि अब तुम बली बन जाओंगी और तुम्हाले पास एक छोता भाई या छोती बहन होंगी जिसके उपर तुम लुबाब कर शक्ती हो जैशा मैं कलती हो गोलो के साथ वो मिली हल बात शुनता है जैशा मैं कहती हूँ वेशकलता है चलो ममा को चलकर पूछते है नहीं कि व्यान के पूछते हैं कि गोट निश मिली है ये नहीं रही हाँ हाँ छलो नैना अली ममा रही हूर करने देखना थोड़े इस दिर में गोठ लुठे के आवास आने लगती है अरे वाट बॉई जाओ और पेशेंट के साथ में जो लोग आए हैं उन्हें बुला कर लाओ अरे पेशेंट के साथ में आप ही आए है क्या आपको डॉक्टर मैम अंतर बुला रही है अरे अरे हमें बताओ ना क्या हुआ है लड़का हुआ है या फिर लड़के हुई है सब कुछ अच्छे से तो हो गया ना अरे हा मैम सब कुछ अच्छे से हो गया है अब लड़का हुआ है या लड़की ये मैम आपको डिकलार करेंगी अले अले चलो चिंकी चलकर देखते हैं क्या हुआ है तो हाँ हाँ पुझा चलो चलकर देखते हैं मुझे तो बहुत खुशी हो रही है अरे मुबारक हो आप तो मासी बन गई है इन्हें लड़का हुआ है अरे वा दीदी सरे देखिए न ये तो कितना खुबसूरत है बिल्कुल अपनी बेहन चिंकी के अपर गया है अरे हाँ पुजा तुम तो बिल्कुल ठीक के रही हो ये तो पुरा अपनी बेहन की तरह दिख रहा है अरे मुबारक हो रादा तुम्हें तो लड़का हुआ है देखो कितना प्यारा है कितना क्यूट है अरे मुझे तो समझ भी नहीं आ रहा है कि मैं आपका शुक्रियादा कैसे करूँ अगर आप दोनों नहीं होती तो पता नहीं आज मेरा क्या हुआ होता अरे रादा फ्लीज मुझे माफ कर दो मुझे तुम्हें इस हालत में छोड़कर जाना ही नहीं चाहिए था अरे रमेश जी छोड़िये न आप कौन सी बातों को लेकर बैट गए ये देखिए आपका बेटा पुरा आपकी तरह ही दिख रहा है अरे हा रादा मैं तो उसे ही देख रहा हूँ इतना प्यारा और कितना क्यूट है पूरा अपनी बेहन चिंकी के उपर गया है देखो जरा कितना बदमाश है पूरा अपनी बेहन के उपर ही गया है मैंने गोद में क्या लिया इसने रोना शुरू कर दिया रुको भई रुको अभी तुम्हें तुम्हारी मा के पास छोड़ देता हूँ अरे नेना बीटा तुम यहाँ पर क्या कर देई हो अले मम्मा प्लीश इशे मेली गोट में दीजिए ना मुझे इशे मेली गोट में लेकल बेटना है प्लीश मम्मा प्लीश अच्छा ठीक है रुको अभी देती हूँ तुम मांडी बनाकर निचे बैठ जाओ अले वाल आदम आशी ये तो हमाले गोलोशे भी श्यादा क्यों थे अले मैंने गोट में क्या लिया इस ने तो लोना शिलो कल दिया ये तो बहुत नाड़क बाश है अले खामश हो जा अले क्यो लोला है अले मन लो अले अले ममा ये तो कितना लोला है ये लीचिये मुझे नहीं लेना ये शेमेली गोट में अरे नैना अभी ये बहुत छोटा है अभी ये सिर्फ अपने ममा के पास रहेंगा तो इसे फिर कभी ले लेना सो फ्रेंड्स आज के स्टोरी हमारे यही तक इसी तरह की मज़िदार स्टोरी देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब कोने ना भुले थैंक्स पर वोटिंग इस वीडियो